Sabarmati Online Classes में आप सभी का स्वागत है। तो इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं कुछ प्राकृतिक अम्ल। भाई अम्ल क्या होता है? अम्ल वे पदार्थ होते हैं जो स्वाद में खट्टे होते हैं। क्या होता है? अम्ल वे पदार्थ होते हैं जो स्वाद में खट्टे होते हैं। तो चलिए देखते हैं कुछ पदार्थ जो स्वाद में खट्टे होते हैं और पता करते हैं उनमें कौन सा अम्ल पाया जाता है। रेडी है सभी लोग? चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं सिरका की। भाई सिरका खट्टा होता है ना, तो इसमें कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो भाई सिरके में पाया जाता है एसिटिक अम्ल। क्या पाया जाता है? एसिटिक अम्ल पाया जाता है सिरके में। तो सिरके को आपको याद रखना है एसिटिक अम्ल। अब सेकंड बात करते हैं हम लोग संतरा की। तो भाई संतरा में पाया जाता है सिट्रिक अम्ल। कौन सा अम्ल पाया जाता है? सिट्रिक अम्ल। बात अगर संतरा की करें तो साथ साथ में नींबू भी याद रखना है। संतरा और नींबू इन दोनों में पाया जाता है सिट्रिक अम्ल। अगली बात करते हैं इमली की। तो इमली में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो बात करें इमली की तो इमली में पाया जाता है टार्ट्रिक अम्ल। कौन सा अम्ल पाया जाता है? टार्ट्रिक अम्ल पाया जाता है। और टमाटर की बात करते हैं तो टमाटर में पाया जाता है ऑक्जेलिक अम्ल। कौन सा? ऑक्जेलिक अम्ल पाया जाता है। दही जो खट्टा होता है उसमें कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो दही में पाया जाता है लैक्टिक अम्ल। कौन सा? लैक्टिक अम्ल पाया जाता है। अब बात कर लेते हैं कि चींटी की डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है। तो लाल चींटी की डंक में पाया जाता है फार्मिक अम्ल। कौन सा अम्ल पाया जाता है? फार्मिक अम्ल पाया जाता है। बात करें अगर सेब की तो सेब में पाया जाता है मैलेइक अम्ल। कौन सा अम्ल पाया जाता है? मैलेइक अम्ल पाया जाता है। तो इस प्रकार से कुछ इम्पॉर्टेंट जो प्राकृतिक अम्ल हैं वो आप लोगों को क्लियर हो गए होंगे। अम्ल किसे कहते हैं? वे पदार्थ जो स्वाद में खट्टे होते हैं और इनका जो पीएच मान होता है वो सात से कम होता है। पीएच मान जिन पदार्थ का सात से कम होता है उन्हें हम अम्ल कहते हैं। जिनका पीएच मान सात होता है उन्हें उदासीन कहते हैं और जिनका पीएच मान सात से ज़्यादा होता है उन्हें क्या बोलते हैं? क्षार कहते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में हम पीएच मान को कवर कर रहे होंगे। Thank you.